सब को नमस्कार दिल्ली में अभी तक के जितने पिछले दो-तीन महीने सारे मिला के करोना के जितने मरीज हुए उनकी संख्या लगबग एक लाख पहुँच गई है लेकिन एक लाख से घवराने के जुरूरत नहीं है इन में से लगबग 72,000 मरीज ठीक हो गए है दिल्ली में ठीक होने वालों की प्रतिशत 72 प्रतिशत हो गई है जो की बहुत बड़ी है तो इसका मतलब लोग बिमार तो हो रहे हैं लेकिन साथ-साथ ठीक होते जा रहे हैं पिछले हफ़ते दिल्ली में करोना की स्थिती में और अधिक सुधार हुआ है जैसे जून के महीने में जब हम टेस्ट किया करते थे, सौ लोगों के टेस्ट करते थे तो उसमें से 35 लोग करोना के मरीज निकल के आते थे अब दिल्ली में हम सौ लोगों के टेस्ट करते हैं तो वो किवल उसमें 11 लोग ही मरीज निकल के आते है तो एक तरह से इसको positivity ratio कहते हैं इस तरह से इसमें सुधार हुआ दिल्ली में अब रोज 20 से 24 हजार के बीच में टेस्ट हो रहे हैं और अभी अभी में देख रहा था एप के उपर दिल्ली में इस टाइम करोना के 15,000 के करीब बेड़ हैं टोटल और उसमें से केवल 51 सो बेड़ पे पेशेंट मरीज हैं तो अस्पतालों में जितने अस्पताल हैं सारे अस्पतालों में मिलाके केवल 51 सो मरीज हैं पिछले हफते दिल्ली के अस्पतालों में 62 सो मरीज थे करोना के आज कम होके एक हफते में 51 सो मरीज रह गए तो अस्पतालों में मरीजों की संख्यट कम हो रही है मरीज ठीक हो के घर जा रहे है और इस टाइम दिल्ली में लोगों को ना टेस्टिंग की कोई समस्या हो रही है और ना बेड्स की कोई समस्या है बेड्स भी असानी से मिल रहे हैं beds को लेके कोई अफरात अफरी नहीं है app के उपर आप देख सकते हैं कि कितने beds कहां खाली है जादा लोग जो है उनका घरों में जैसे आज 25,000 अभी total आज दिल्ली में मरीज हैं current अभी 25,000 उनमें से 15,000 मरीज घरों में उनका इलाग चल रहा तो घरों में जो हमारा प्रोग्राइम है लोगों की देखवाल करने का घरों का home isolation का प्रोग्राइम हर घर में हम ऑक्सीमेटर पहुचाते हैं वो बहुत सफल हुआ है और लोग घरों के अंदर ही ठीक हो रहे हैं मौत का रेशो भी कम हुआ है एक दिन जून के महीने में ऐसा आया था जब सवासो से ज़्यादा मौत हो गई थी आज दिल्ली में पचपन साथ पचपन साथ क्या सपास मौत हो रही हैं और भी कम करनी है लेकिन पहले के मुकाबले आधी मौत हो गई है पिछले हफ़ते हम लोगों ने प्लाजमा बैंक शुरू किया था देश का पहला करोना प्लाजमा बैंक जब तक करोना की वैक्सिन नहीं आ जाती तब तक करोना का इलाज नहीं है लेकिन तब तक प्लाजमा जो है प्लाजमा के जो ट्राइल किये गए दिल्ली में ट्राइल के जो नतीजे आये वो नतीजे ये दिखाते हैं कि प्लाजमा से लोगों को करोना में मदद मिलती है जो moderate patient हैं वो severe होने से बचते हैं उनकी स्थिती सुधर जाती है मौत के उपर control करने में मदद मिलती है तो पिछले हफ़ते हम लोगों ने देश का पहला plasma bank बनाया था अभी तक दिल्ली में plasma लेने वालों की अफरात अफरी मची हुई थी क्योंकि किसी को पता नहीं था plasma चाहिए तो कहां जाएं अब वो अफरात अफरी कम हुई है पिछले कुछ दिनों के अंदर लोग सबको पता है अब ILBS जा सकते हैं ILBS में plasma मिल रहा है पिछले हफ़ते चार-पांच दिन ब्रिस्पतवार को ये plasma bank शुरू हुआ था पिछले चार-पांच दिन में जितनी demand है plasma की वो बहुत जादा है और जो supply है वो बहुत कम है मतलब plasma donate करने वालों के संख्या कम है plasma की मांग करने वालों के संख्या जादा है तो अगर plasma donate करने वालों की संख्या नहीं बढ़ी जल्दी से तो थोड़े दिन में जो stock में plasma इनके पास पड़ा हुआ है वो सारा खतम हो जाएगा तो मेरी आप सब लोगों से गुजारिश है हाद जोड़ के कि ज्यादा से ज्यादा लोग सामने आएं और plasma donate करें इसमें घबराने की बिल्कुल कोई बात नहीं है कोई कमजोरी नहीं आएगी किसी तरह का कोई दर्द नहीं होगा आपके आने जाने का पूरी विवस्ता हम लोग कर रहे है कोई भी कुछ लोगों ने ये कहा जी अगर हम दुबारा करोना के अस्पिताल में जाएंगे अपने साथ अगर किसी को लेके जाएंगे उनको करोना जाएगा हमने plasma bank ILBS में बनाया है ILBS non-covid hospital है वहाँ पे कोई करोना के मरीज नहीं है तो वहाँ जाने से आपको करोना नहीं होगा इसके लिए आप चिंता मत करें मेरी एक टीम है जो डॉक्टर्स की टीम है जो करोना से जो मरीज ठीक हुए है उनको कॉल कर रही है फोन कर रही है उनसे निवेदन कर रही है अपील कर रही है कि आप प्लाजमा डोनेट करें अगर आपको भी ऐसा कॉल आए तो आप जरूर हाँ बोलिएगा मना मत करिएगा और सभी अस्पतालों से मेरी अपील है जितने भी अस्पताल करोना का इलाज कर रहे है कि जब आपके यहां से कोई मरीज ठीक होके जाए तो बिठा के पांच मिनिट उसके कांसलिंग कीजेगा कि चौदा दिन के बाद ठीक होने के चौदा दिन के बाद वो प्लाजमा जरूर दे अभी तक पिछले कुछ दिनों में कई लोगों ने प्लाजमा दिया है एक तरह से वो समाज की निस्वार्थ सेवा कर रहे है मैंने कल कुछ लोगों से बात की जिन जो कोरोना से ठीक हो गए थे जिनको 14 दिन पूरे हो गए थे उन लोगों को फोन करके मैंने खुद उन से बात की और मुझे बहुत खुशी हुई जो रिस्पॉंस मुझे उन लोगों से मिला सब लोग प्लाजमा डोनेट करने के लिए तैयार बैठे हैं तो पहले आईए इन में से दो लोगों की साथ मेरी जो बात्चीफ हुई वो सुनते हैं पहले रमिंदर जी के साथ मेरी जो बात हुई वो सुनते हैं जो przy funk से इन एले जायार लो लोगोगों से लोगए यी जोगोंते हैं तो आए हुई से मेरी जो रिए अटे हैं जो रिस्ताइन झाल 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 ये रविंदर जी थे अब एक और शक्स है करन जी जो प्लाजमा देने के लिए तयार है उनसे मेरी बात हुई थी उनकी भी बाच्चित सुनता है तब मेरी बाच्ट करंजी पको अप्लाट को वरॉए हुआ है अंजी सरा, sut uh Out करनкив, अफखो प्रोने हरा था ही सरा अभी ठीक हो गया है आंजी सर क्या जीन हो ब्रीकोट गय है सार इजिए आप सी मं को का था हाँ मैं सींप ही बूल राnt़ हाँ हेलो सरा मतुर्cı, मंज़े एक एक मेनें ऑप लिया था अच्छा बहुत अच्छा, ज्यादा तक्वीज तो नहीं है नहीं सर्फ एक निवेदन करने के लिए अच्छा जो जो लोग करोना से थीक हो रहे हैं वो प्लाजमा डोनेट करके दूसरों की जिंदगी बचा सकते हैं आपके एज क्या आपकी एज क्या है? सर नाइन इनुसरों नाइन लाजमा वाम मिलोकी खरेंगी तो पका पका है अब का चाहेंगे डोनेट कना है तो मेरे ऑफिस से कन्ते हरे और आपके आने जाने का सब अरेंजमेंट भी कर देंगे इसके लिए भी आपको दिक्कत नहीं, यह अपने लिए मौका है किसी की जिंदगी बचाने का, और भी आपके सर्कल में जितने लोग होना जिसको करोना के खीक हो गए, आपको मोटिवेट कीजिएगा, आप मुझे निक तक सर मुझे बचा लगा तो आपको लगा तो आपको मैंने और भी कई लोगों से बात की थी, कल और सब के बहुत अच्छे रिस्पॉंस थे, एक विक्ति ने तो काजी हम छे दोस्त हैं, छे के छे दोस्तों को करोना हो गया था, सब लोग ठीक हो गए हैं, और अपने 14 दिन पूरे होते ही हम सब लोग प्लाजमा डोनेट करेंग ये सब लोग हमारे हीरो हैं, ये सब लोग निस्वार्त भाव से डोनेट कर रहा हैं, इनको क्या पड़ी थी, ये कुरोना हुआ है इन लोगों को ठीक हो गए, ये भी घर जाके बैठ जाते हैं, लेकिन इस सब लोग समाज के लिए किसी की जान बचाने के लिए कुछ कर रह हैं, और ये सबी लोग मेरी उमीद हैं, ये सबी लोग दिल्ली के लोगों की उमीद हैं, मेरी ये गुजारिश है कि ऐसे लोगों को पूरे समाज को सम्मान करना चाहिए, और खास तोर से सबी RWA से मेरी उमीद है, कि ऐसे लोग जो जो प्लाजमा डोनेट कर रहे हैं अपने का भव्य सम्मान होना चाहिए सार्वजनिक सम्मान होना चाहिए पब्लिक के बीच में इन सब लोगों का सम्मान होना चाहिए नमस्कार